चुनावी मौसम में अपनी जीत पक्की करने के लिए नेता गांव-गांव संपर्क कर रहे हैं। कांग्रेस की खंडवा संसदीय सीट से प्रत्याशी अरुण यादव ने सिंगाजी महाराज के दर्शन करने के बाद कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। इस मौके पर क्या कुछ कहा उन्होंने, आप भी सुनिए।
कांग्रेस के ऊपर और आपके ऊपर आरोप लगाते हुए खुली चुनौती दी है कि अगर अरुण यादव ने अपने पिछले 5 साल के कार्यकाल में कोई विकास का कार्य किया है तो वो खुले मंच पर चुनौती देता हूं कि वो उसे बहस करे।
ये तो मैंने ही ऑफर दिया था भाई साहब, ये बात तो मैंने उनसे कही है, मैं तैयार हूँ, आए हो।
और उन्होंने एक बात और कही है, जो इनकम टैक्स के छापे पड़े हैं उसमें ये कहा है कि प्रदेश की कमलनाथ सरकार सिर्फ तबादला सरकार है और तबादले के जरिए सिर्फ धन उगाही की जा रही है।
ये तो अभी इस लोकसभा चुनाव के बाद आपको हम बताएंगे कि कितना भ्रष्टाचार पिछले 15 साल में मध्य प्रदेश में हुआ है और किन किन महाघोटालों में भारतीय जनता पार्टी के पूर्व सरकार के मंत्री संतरी और इनके खुद के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान लिप्त है। 2 महीने का इंतजाम आप कीजिए, इंतजार कीजिए। और जो घटनाक्रम अभी 2 दिन पहले हुआ है, किसी भी प्रदेश की सरकार को बिना सूचित किए जिस तरह की काम दिल्ली की सरकार ने यहाँ के किया है, ये कभी भी किसी भी संविधान में लागू नहीं होता। सरासर सरासर गुंडागर्दी केंद्र सरकार की पूरे देश में।
आप जैसे विरोधियों को घरों से बुला रहे हैं आपके भाई साहब, और तो यहाँ पे भी आपके बहुत से है जैसे राजनारायण सिंह जी है, तो क्या आप भी उनको मनाओगे चुनाव?
राजनारायण सिंह जी से और तमाम उन विरोधी क्या जो भी हमारे कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, उनसे खुद हमारे सीनियर्स बात करें। दिग्विजय सिंह जी खुद ही उनके घर में गए थे और रोटी खा के आए हैं।
अरुण भाई, कांग्रेस पार्टी ने आपका पुनः पुनः खंडवा लोकसभा के लिए प्रत्याशी चयन किया, आप किन मुद्दों पर चुनाव लड़ेंगे?
बहुत सारे मुद्दे हैं।
फिर भी विकास का क्या मुद्दा रहेगा आपका?
स्थानीय मुद्दा सबसे पहले कि जिन इलाकों में पानी नहीं पहुंचा है, ये इलाका तो सिंचित हुआ काफी।
मैं आपको रोक मैं
स्थानीय मुद्दे में तो संत सिंह जी पावर परियोजना में आज भी नौकरी स्थानीय लोगों को नहीं मिल पा रही है।
मुझे अपनी बात पूरी करने दीजिए।
पूर्व में आपकी सरकार थी, आपने कहा था हमारी सरकार आने पे।
ये केंद्र में सरकार निश्चित तौर पर उस समय हमारी थी। सिंगाजी ताप परियोजना और सेलदा में भी परियोजना एनटीपीसी की चल रही है। दोनों परियोजना कांग्रेस के शासनकाल में यहाँ पर
एक मुद्दा ये भी उठ के आया है, एक वायरल हुआ है जो कि एक स्थानीय नेता जो कि माननीय विधायक पुत्र के नाम से बताया जा रहा है, ये कि धमकाते चमकाते हैं, इस प्रकार कितने विधायक यहाँ पर क्षेत्र में हैं?
मानदाता में एक ही विधायक है जिनका नाम नारायण पटेल है।
जी जी।
जी हाँ, एक वायरल हुआ है उनके पुत्र
और ये तो
आज एक ऑडियो वायरल हुआ है।
के नाम से ऑडियो वायरल हुआ है।
वायरल तो कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, तो वो उसका बारे में मुझे जानकारी भी नहीं है।
भैया, आप जब केंद्रीय मंत्री थे, जब आपने घोषणा करी थी कि दादाजी ताप विद्युत परियोजना को लाया जाएगा, आपके रहते हुए नहीं आया, क्या कारण था?
अभी बात देखिए, वो BHEL जिसका मैं मंत्री था और मध्य प्रदेश की पावर जनरेशन कंपनी के साथ में अनुबंध होना था, चूंकि सरकार हमारे मध्य प्रदेश में नहीं थी और वर्तमान के समय की तत्कालीन जो हमारे मुख्यमंत्री थे उन्होंने उसमें योजना को शिफ्ट किया एनटीपीसी पर। और आप देख रहे हैं एनटीपीसी का 1270 मेगावाट का पावर प्लांट सेलदा में शुरू हो गया, जिसपे लगभग 12,000 करोड़ का हमने इन्वेस्टमेंट कराया है।
क्या लगता है आपकी सरकार बनेगी?
देश में सरकार निश्चित तौर पर बनेगी, कांग्रेस की सरकार बनेगी, जिसका नेतृत्व राहुल गांधी।
प्रदेश में कितनी सीटें आएंगी?
प्रदेश में हम 20 से ज्यादा सीटें जीतेंगे।
और प्रदेश में
भैया, खंडवा जिले में कांग्रेस की गुटबाजी बहुत चरम पर देखने को मिल रही है।
कोई गुटबाजी नहीं है। सभी आपने देखा होगा खेगाड़ा में कार्यक्रम हुआ था, कांग्रेस पार्टी के तमाम वरिष्ठ नेता वहाँ उपलब्ध थे, सब लोग कांग्रेस पार्टी का झंडा लेकर निकले हैं और एक ही संकल्प हमारा है, देश का अगला प्रधानमंत्री राहुल गांधी जी को बनाना है।
भाई साहब, एक आखिरी सवाल कि अभी
लोकसभा चुनाव के दौरान भीतरघात से खतरा है कि नहीं?
क्षेत्र में मानधाता में और खंडवा जिले में ही बेरोजगारी की बड़ी समस्या और थर्मल पावर भी आप लोग बताते हैं, लेकिन यहाँ आप बेरोजगारी की समस्या को किस तरीके से हल करेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल सहमत हूँ मैं, बिल्कुल सहमत हूँ मैं आपसे। बेरोजगारी चरम पर है, केवल मध्य प्रदेश नहीं देश भर में। ये वही प्रधानमंत्री है जिन्होंने इस देश के नौजवानों को 2 करोड़ रोजगार हर साल मुहैया कराने का वादा किया था। जहाँ तक खंडवा का मामला है, यहाँ पर उद्योग नीति के बारे में ऑलरेडी प्रदेश की सरकार से हम लोग चर्चा कर रहे हैं। अभी तो चुनाव आज है, यहाँ पर क्या उद्योग हम लोग एग्रो बेस्ड क्या उद्योग लग सकते हैं। तो उदाहरण के तौर पर अगर हम बुरहानपुर की बात करें तो वहाँ पर केला उद्योग सबसे अधिक हमारा किसान लगाता है। एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री क्या क्या लग सकती है, एक। दूसरा, चूंकि हम लोग रेल से कनेक्टेड हैं, रेल से कनेक्शन होने के बाद हम लोग एक बड़ा जंक्शन है खंडवा हमारा। कुछ मुद्दों पर अभी चर्चा हो रही, बहुत अभी जल्दी होगा उस बारे में बताने।
Sir asking question, technical base में आप क्या विचार रखते हैं?
टेक्निकल
जो भी टेक्निकल, जो तकनीकी, जो युवा पढ़े लिखे हैं शिक्षा से संबंधित।
तो देखिए, उनके लिए खुद का रोजगार वो लगाएं, उसके लिए हम सरकार, प्रदेश की सरकार नीति बना रही। मैंने पहले भी आपसे कहा, चूंकि अभी इलेक्शन आ गया तो सब चीजें रुक गई हैं। जो नौजवान पढ़ा लिखा है, टेक्निकल शिक्षा प्राप्त है, छोटे छोटे स्टॉक कॉटेज इंडस्ट्री अगर लगाना चाहता है मध्य प्रदेश में, जो कृषि पर आधारित छोटे छोटे उद्योग हैं, फूड पार्क्स हैं, फूड इंडस्ट्री है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है जो जिसमें कम लागत में काम हो सकता है, उन तमाम मुद्दों पर हम लोग ऑलरेडी काम कर रहे हैं प्रदेश की सरकार। और।